वेल्कम तो अल आफ यू आज हम अरे की एक ओर प्रॉब्लम देखेंगे बेसिकली वी नीड टू फाइंड दा प्लोजेस्ट सम अफ दा गीवन नंबर सो इस प्रॉब्लम में हमें एक वेल्यू दी गई रहेगी एक्स की ओके तो एक्स की वेल्यू यहां पर क्या है 54 है मेरे पास अरे है जो मैंने पहले से लिख रखा है एक अरे है वह इंक्रीजिंग ओर्डर में ठीक है तो इन में से मुझे एसा सम निकालना है जिनका की एडिशन करें तो एप्रॉक्सिमेट इस इस एक्स की वेल्यू के बराबर आए अगर सपोर्च इन दोनों को अगर में एड क इस में देख सकते हैं कि इसका सम कितना 4 है अगर इन दोनों को करते हैं तो यह ज्यादा हो रहा है वो भी इस गीवन वेल्यू को पार कर रहा है यह 81 अगर मैं सपोर्च इसको और इसको एड करता हूं 22 प्लस 40 तो कितना हो जागा 62 यह भी ज्यादा हो रहा है इसमें किसी को भी एड करूंगा तो वह 54 के उपर ही जा रहा है अगर मैं यह वाले 30 को और इसको एड करता हूं तो इन दोनों का एडिशन कितना आ रहा है 52 ओके यह सबसे कम दिख रहा है क्योंकि अगर इन दोनों को एड करा था तो कितना रहा था 32 40 50 आ रहा था तो उससे तो अच्छा यह है कि यह 52 है इसमें दो का ही अंतर है तो यह सबसे इसको लेज़ें नंबर हो गया ओके सो हमको यह पेर निकालना है कि 22 प्लस 30 को एड करते हैं तो वह लोग वेल्यू है इस एक से गीवन वेल्यू के बराबर ओके सो यह हमारी प्रॉब्लम है हमको ऐसे पेर का इंडेक्स निकालना है कि जो जिनका पेर दिये गये नंबर के क्लोज्ड है ओके सो कैसे कर सकते हैं प्रॉब्लम लेट सी सबसे पहले मैं समझाता हूं कि basically कैसे solve कर सकते हैं यह problem को okay now सबसे पहली चीज इसमें दी हुई है कि देखो अरे जो है वो increasing order में है ठीक है increasing order में मतलब मैं क्या use करता हूं lower और higher चीज को देखेंगे binary algorithm के बारे में यह आ रहे क्या है हमारे सामने increasing order में है तो मैं lower और higher index ले सकता हूं अब मुझे क्या चाहिएगा एक difference चाहिएगा तो सबसे पहले उसकी value अगर मैं 0 रख दूगा तो 0 सबसे कम वाला index होगे मतलब वह number बराबर ही तो मुझे difference को सबसे ज्यादा रखना है तो उसके लिए या तो मैं number बढ़ा रख सकता हूं या java में एक चीज रहती है जो कि max value बताती है ठीक है integer की max value मैंने difference को दे दी अब pre-index निकालना है मुझे कि इसे कौन से वाले index है जो की जिनका sum जो है वो close दे दिये गए x value के बराबर तो सबसे पहले मैं closest index को pre-index बोल रहा हूं pre-lower initially 0 है और pre-higher जो है वो initially क्या रख रहा हूं मैं वो भी 0 रख रहा हूं अब now हम क्या कर सकते है higher index क्या है मैं क्या हो सकता मेरा यहां पर higher index वह a dot length minus one हो सकता है और lower index क्या है 0 है यह मेरे variables होगा है ठीक है अब मुझे करना क्या है basically मैं one by one सबसे पहले यह वाले index को और यह वाले index की value को add करना है और उसमें से इस sum को minus करना है जिससे कि हमको difference मिलेगा अगर वो difference initially तो यह 0 यह सबसे ज्यादा है तो initially हमारे पास में एक difference कि इन दोनों का रहेगा तो 60 और इन दोनों में difference कितना मिलेगा हमको यह पर ज्यादा और बट हाँ difference मिलेगा वो कितना मिलेगा 11 का मिलेगा मैरे सबसे तो 51 51 है तो difference कितना हो रहा तो 3 मिल जाएगा मतलब सबसे smallest difference मेरे पास कितना आ जाएगा इनिशली 3 आ जाएगा फिर उसके बाद में आरे को उपर मिनसे आरे वापस रोटेट होगा फिर उसके बाद देखेंगे कि किसको बढ़ाना है यहां पर difference sum of difference इतना है तो next time मेरा इंडेक्स इनको और 10 की वेल्यू को देखेगा कि इन दोनों का difference कितना आ रहा है अगर difference कम आ रहा है तो हमको अंदर लूप में insert करवाना है इन करवाना है अधर्वाइस लूप से बाहर कैसे जिसे वाइल लूप मेंने start किया सबसे पहले तो lower less than higher ठीक है नाव हमको सम निकालना सबसे पहले सम किस किसका निकालना है lower index प्लस ए ओफ हायर इंडेक्स ओके तो यहां पर इनिशली lower index कितना हो जाएगा 10 प्लस 41 equals to 51 ठीक है अब मुझे क्या करना है कि difference निकालना है कि difference अगर कम रहेगा तो ही अंदर जाना है इन दोनों का difference मेरे पास कितना आया 3 आया मतलब 54-51 equals to 3 तो difference कितना आया 3 आया इनिशली यह जो difference है वह maximum value हो सकती है इसकी बहुत जाजा 2,4,1,5,6,7 integer की जो भी max value रहती है वह है तो वह greater than obviously तो उसके लिए अंदर जाएंगे और यहां पर difference को हमको क्या कर देना है जो भी इनिशली value आई है जो कि sum minus x तो कितना आ जाएगा difference मेरे पास में तीन आ गया फिर उसके बाद pre lower भी मेरे को देना है कि हाँ कुन index कुन से है तो वह lower लो वेल्यू जो लो इंडेक्स जो है उसका और प्री higher वह कितना मेरे पास में जो जाएगा वेल्यू है वह वाला और उसके बाद यह लोप से बाहर फिर अब मुझे कौन सी value को increase करना कौन सी decrease करना है अगर sum जो है वो greater than x के अगर sum जो है मतलब यह सम जाया है वो कितना मिल रहा है 51 मिल रहा है ठीक है 51 greater than 54 के नहीं है तो अगर रहता तो higher को हमको minus करना पड़ता यहां से value मेरा करसर यहां पर आता बट हमारी कंडिशन में else condition ही चलेगी जिसमें की कि लोवर प्लस प्लस हो जाएगा लोवर प्लस प्लस मतलब मेरा index यह यहां पर आ जाएगा ठीक है अभी मेरे पास difference मिला तीन लूप वापस यहां से उपर गया देखा lower index obviously कमी है फिर सम निकाला सम किन किन का निकालेंगे 2251 इनका सम निकाला तो ज्यादा हो रहा है यह तो लूप से बाहर आ गया ठीक है तो यहां पर condition अब सम ज्यादा आ रहा तो higher को कम करेंगे तो higher मेरा यह यहां पर आ गया दूसरी बार में फिर लूप वापस उपर गया उपर जाके सम निकाला यह सम प्लस यह कितना हो रहा है 62 हो रहा है और यहां से हमने यह देखा 62-54 डिफ्रेंश ज्यादा हो रहा है क्योंकि मेरे पास लोवर इंडेक्स 3 है तो लूप से बाहर आ जाएगा और देखेगा कि ज्यादा जा रहा है 62 यह तो higher की value बढ़के यहां पर आ जाएगी ठीक है लूप वापस उपर गया जाके देखा कि हाँ वह तो इंडेक्स अभी 52 52 सम आया मेरे पास में अभी यहां पर सं माइनस टू सं मायनस ऑं तू सिफ्टी पॉर और इधां देख सकता हूं 54 मायनस यह तो deeper कितना मिल रहा है मेरे पास में 2 मिल रहा है यहां पर कुझ सा difference है 22 plus 30 इकवाल टू 52 मैनेस 54 हम यह माइनेस प्लस जो रहेगा वह पट हां डिफरेंस कितना मिल रहा है मैंरे पास में दो मिल रहा है लूट के अंदर गया एक कंडिशन टू क्योंकि प्रीविएस वाला जो सम था वह डिफरेंस कितना था 3 था 3 ग्रेटर देन तू कंडिशन टू लूट के अंदर गया यहां पर जाकर के इसने इस वेल्यू को कितना कर दिया तू कर दिया अब हमारे पास में मिनिमम डिफ्रेंश कितना आ गया तू आ गया और उनके इंडेक्स कितना आ गया वन प्लस इसके इंडेक्स आ गया अब आने के बाद यह वेल्यू हमारे पास आ गई कि टू सबसे इनिशल है लूप से बाहर ऐसे से करके जैसे वेल्यू घटके इसको यह लूप से बाहर आएगा वाई लूप से बाहर आ जाएगा और यहां से हमको जो इंडेक्स मिलेंगे वह प्री इ सब्सक्राइब करना था सबसे मिनिमम इंडेक्स कौन-कौन से हैं जीरो ए ओफ है वन वाला इंडेक्स एंड ए ओफ जीरो वन टू थी फोर फोर इंडेक्स इन दोनों यह दोनों इंडेक्स जो है इनका एडिशन करने पार सबसे सब्सक्राइब के लिए फिफ्टी फॉर के पास में क्योंकि यह फिफ्टी टू है ओके तो आपको जो भी डाउट्स हो जो भी आपकी क्यूरी हो प्लीस राइट डाउन इन दा कमेंट बॉक्स एंड थेंक्यू सो मच फोर दा भाटी को टेक प्लीस लाइक अबस्क्राइब मैं चैनल थैंक यह सो मुछ